गुड मॉरिंग एब्रिवान आएम निकीता शर्मा प्रोम डी अवी पब्लिक स्कूल सिक्कर सो ग्लास एल के जी सब्जेक्ट्स आपका क्या है मैं और पार्ट है बन और क्या करना है आपको वक्षीट का सॉल्यूशन करना है जो वक्षीट आपके पास पहले ही आ चुकी है उनीका सॉल्यूशन करना है और वक्षीट कौन सी है फर्स्ट और सैकेंड ओके तो आपका जो फर्स्ट यूशन है वो क्या है राइट एंड लर्न काउंटिंग कितने इंट्रेस्टिंग होती है ना काउंटिंग अब हम पढ़ेंगे काउंटिंग और वन से फिप्टिं तक की ओके तो करें स्टाट ये देखूं ये है आपका वन ये है वन ये है टू ये है त्री और ये फॉर्टिंग और ये फाइफ ये सिक्स ये सैवन और ये एट ये नाइन और ये टैन हो गया नाइन तक तो अनली वन नंबर की और टैन के आगे अब टू नंबर की डिजिट्स नंबर चलेंगे अपने करें आगे शुरूं देखो वन और वन को मिलाओगे तो कितने बन जाएंगे वन वन इलेवन 1-2-12, 1-3-13, 1-4-14, 1-5-15, 1-6-16, or 1-7-17, 1-8-18, 1-9-19, 2-0-20, यह देखो 10 आगया, अब 11 की लाइन में क्या आगया? 2-0-20, अब देखो 2-1-21, 2-2-22, 2-3-23, 2-4-24, 2-5-25, 2-6-26, 2-7-27, 2-8-28, 2-9-29, 3-0-30, हो गया, अब करें नेक्स लाइन शुरू 3-1-31, 3-2-32, 3-3-33, 3-4-34, 3-5-35, 3-6-36, 3-7-37, 3-8-38, 3-9-39, 4-0-40, 4-1-41, 4-2-42, 4-3-43, 4-4-44, 4-5-45, 4-6-46, 4-7-47, 4-8-48, 4-9-49, 5-0-50, 5-0-50, हो गई आपकी काउंटिंग कम्प्लीट, ओके? ओके स्टूडेंट्स, देखे, आपकी कम्टिंग कम्प्लीट हो गई, कहां तक? 1-50 तक की, है न, अजब हम क्या करेंगे? अब हम कुछ अलग सीखते हैं, अब क्या सीखेंगे? वो देखे, तो देखे, क्या उश्या नमबर है आपका टू, और क्या उश्या नमबर टू में क्या सीखोगे आप? नमबर नेम, ओके? तो देखो, राइट एंड लान नमबर नेम और वन टू, पाइव अब जो ये नमबर नेम है न, हम धीरे सीखेंगे एक साथ है, नमबर नेम नहीं सिखेंगे, अगर एक साथ नमबर नेम सिखेंगे तो क्या होगा? confusion हो जाएगा हमें इसलिए अब देखो first number देखो ठीक है तो अब first number सीखते हैं तो देखो ये क्या है? ये smiley ball है है ना? तो ये जो smiley ball है वो कितनी है? वो one है अब हम क्या करेंगे? सीखेंगे तो देखो one अब हम इसका number name लिखते हैं वन का तो देखो इसका number name क्या होगा? O N E one बन गया ना? one O N E one ठीक है? फिर देखो पिर है second number अब देखो आपका second number है वो क्या है? ठीक है? वो ही देखना है ना आपको ये देखो second two का मतलब क्या होता है? जहां पर दो चीजे हो ठीक है ना? दो चीजे हो अब देखो दो चीजें जहां पर two things होती है वो क्या हो जाता है? वो हो जाता है two ठीक है ना? अब देखो यहां पर two things है तो अब हम किसका number name सीखेंगे? टू का number name सीखेंगे अब हम किसका number name सीखेंगे? अब हम सीखेंगे तो देखो अब देखो three things है यहां पर कितनी things है? ठीक है? यह three things हो गई ना? अब हमें किसका number name सीखना है? अब हमें सीखना है three का number name और three का number name क्या होगा? टी एच आर डबल इ थ्री टी एच आर डबल इ थ्री हो गया अब देखो आपको सीखना है four का किसका सीखना है? four का number name ओके? तो four का number name सीखने के लिए आपको क्या करना है? काइट्स बनाएंगे हम ठीक है? ये रही आपकी काइट one ये थोड़ी सी बड़ी वाली काइट्स बना देते हैं ये टू ये इससे भी बड़ी वाली काइट्स बना देते हैं ठीक है? आपको तो काइट्स फ्लाइ करना बहुत अच्छा लगता होगा सबको ये three और ये है four ये थोड़ी छोटी काइट है ये देखो ये किसका number name सीखेंगे हम? four का और four का number name क्या होता है? F O U R four अब हम सीखेंगे number five अब देखो आपको तो बहुत सारी चीजे पसंद होती हैं अब जो चीजे पसंद होती हैं तो वाव क्या हो गया? ये smiley ball भी मिल गई balance भी मिल गई ठीक है? और ये आपको kites भी मिल गई आप कुछ खाने के लिए sweet सोनी चाहिए तो लड़ू हो जाए वाव ये five क्या बात है? five लड़ू very good, very tasty और yummy अब हमें किसका number name सीखना है? five का one, two, three, four, five हो गई ना अब देखते हैं f i v e five f i v e five okay students आपको counting और ये number name सीखने बड़ा मजाया होगा तो अब देखो आपको क्या करना है अगर आपको इनसे related कोई भी problem है तो आप DAV स्कूल के whatsapp number पर message कर सकते हो thank you